नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Bliding_Time कैसे निकालते हैं। देखिए, फर्स्ट आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फिंगर को स्टेराइल करना होगा किसी सॉल्यूशन से। उसके बाद फिर आप अपने फिंगर को प्रिक कर सकते हैं। उसके बाद फिर अपने कैपलरी में एक कैपलरी लेना है, उस कैपलरी में अपने ब्लड को भरना है पूरा, और भरने के बाद टाइम स्टार्ट करना है अपने फ़ोन में या फिर किसी क्लॉक में। स्टार्ट करने के बाद आपको 30-30 सेकंड का गैप लेना है और 30-30 सेकंड में अपने कैपलरी को तोड़ना है दोस्तों, छोटे-छोटे टुकड़ों में। और जब तक तोड़िएगा तब तक धीरे-धीरे तोड़ते तोड़ते आपका ब्लड जो है वो जम जाएगा, मतलब कि आपका ब्लड जो है वो क्लॉट हो जाएगा। और क्लॉट होने के बाद जिस पॉइंट पे भी आपको क्लॉटिंग मिलता है, जैसे कि धीरे-धीरे तोड़िएगा तो आपको क्लॉटिंग टाइम मिलेगा कि 30 सेकेंड, 60 सेकेंड, 90 सेकेंड, तो उस सेकेंड पे अगर आपका ब्लड जम गया है दोस्तों तो आप समझिएगा कि वो हमारा क्लॉटिंग टाइम है दोस्तों। कैसा लगा ये वीडियो लाइक करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक जय हिंद दोस्तों।